बिना पुन्य की ये पुन्य का फल सबको चाहिए, लेकिन पाप करके भी पाप का फल किसी को नहीं चाहिए इस तरह न कमाओ की पाप हो जाए इस तरह खर्च न करो की कर्ज हो जाए इस तरह न खाओ की मर्ज हो जाए इस तरह न बोलो की कलेश हो जाए इस तरह न चलो की देर हो जाए इस तरह न सोचो की चिंता हो जाए छोटा बन कर रहोगे तो मिलेगी हर बड़ी मनजिल बड़ा होने पर मां भी गोच से उतार देती है जूट बोलकर रिष्टे उल जाने से अच्छा है सच बोलकर समझा लिये जाए क्योंकि सच्चाई देर सबेर सामने आही जाएगी मदद करना सीखिये फाइदे के बगेर मिलना जुलना सीखिये मतलब के बगेर जिंदगी जीना सीखिये दिखावे के बगेर आगे बढ़ने वाला व्यक्ति कभी किसी को बाधा नहीं पहुचाता और दूसरों को बाधा पहुचाने वाला व्यक्ति कभी आगे नहीं पढ़ता कभी किसी अच्छे इंसान से गलती हो जाए तो भी सेहन कर लो क्योंकि मोती अगर कचरे में भी गिर जाए तो कीमती रहता है गुसा अकेला आता है मगर हमेशा सारी अच्छाई ले जाता है सब्रभी अकेला आता है मगर हमें सारी अच्छाई दे जाता है एक छोटी सी चीटी आपके पैर को काट सकती है पर आप उसके पैर को नहीं काट सकते इसी लिए जीवन में किसी को छोटा ना समझे वह जो कर सकता है शायद आप न कर पाए अगर कोई व्यक्ति आप से जलता है तो ये उसकी बुरी आदत नहीं है बलकि आपकी काबिलियत है जो उसे ये काम करने पे मजबूर करती है समाज में बदलाव क्यों नहीं आता क्योंकि गरीब में हिम्मत नहीं मध्यम में फुर्सत नहीं और अमीर को जरूरत नहीं किसी की अर्थी यात्रा में जाओ तो ये मत समझना कि आप उसे उसकी मन्जिल पर ले जा रहे हैं बलकि यहाँ समझना की अर्थी पर लेटा इंसान मुर्दा होकर भी तुम्हें तुम्हारी मंजिल दिखाने ले जा रहा है। जो लोग आपसे जलते हैं, उन लोगों से नफरत कभी मत करना। क्योंकि यही वो लोग हैं जो ये समझते हैं कि आप उनसे बैतर हैं। जो आपकी खुशी के लिए हार मान लेता है, आप उससे कभी जीत नहीं सकते। आप अपनी जिंदगी की तुलना अन्य लोगों के साथ मत करो। सूर्य और चंद्रमा दोनों ही चमकते हैं लेकिन अपने अपने समय पर। मंदिर में वो भगवान है जिसे हमने बनाया है, लेकिन घर में माबाप वो भगवान है जिनोंने हमें बनाया है। संतुलित दिमाग जैसी कोई सादगी नहीं है, संतोष जैसा कोई सुख नहीं है, लोब जैसी कोई बिमारी नहीं है और दया जैसा कोई पुन्य नहीं है। कई बार चुप रहना बुजदिली नहीं बलकि समझदारी और वक्त का तकाजा होता है। जो ज्यानी होता है उसे जाता है। टाकत के संग नेक रादेल भी रखना, वरनौh ऐसा क्या था? जो रावन हार गया। संसार जरुत के नियमों पर चलता है। सरदियों में जिस सूरज का इंटजार होता है, उसी सूरज का गर्मियों में तिरसकार भी होता है। आपकी कीमत तब होगी जब आपकी जरुवत होगी अपने रहस्य किसी को भी मत बताओ ये आदत आपको खत्म कर देगी छोटी मोटी घटना से हताश मत होई है जो चंदन घिस जाता है उसे भगवान के मस्तक पर लगाया जाता है और जो नहीं घिस था वह सर्फ जलाने के काम भी आता है और चर्चा अगर उसकी बुराई पर हो तो गुंगे भी बोल पड़ते हैं मंदिरों में क्यों धुन्टे हो उसे वो तो वहां भी है जहां तुम गुना और अपराद करते हो कौन कहता है जैसा संग वैसा रंग इंसान लोमडी के साथ नहीं रहता फिर भी शातिर है इंसान शेर के साथ नहीं रहता फिर भी कुरूर है और तो और इंसान वो फितरत है जो पुत्ते के साथ रहता है फिर भी वफादार नहीं है कोई अगर आपके अच्छे कार्य पर संदे करता है तो करने देना क्योंकि शक्स सदा सोने की शुद्धता पर किया जाता है कोईले की काल जिसे खांदानी जायदार मिली हो और जिसने धोके से पैसा कमाया हो सत्य की भूक सबको है लेकिन जब सत्य परोसा जाता है तो बहुत कम लोगों को ही इसका स्वाद अच्छा लगता है हमें कितने लोग पैचानते हैं यह माइने नहीं रखता बलकि किस वज़े से पैचानते हैं यह बहुत माइने रखता है उमीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आई और इस वीडियो को आप लाइक और जादा से यादा शेयर ज़रूँ